कि यह कुंडली का जो पक्का घर है ब्रस्पती का है कि फाना नंबर 2 को धर्मस्थान बोला गया है। ठीक जी। बड़ापपा बोला गया है। और उमर बोला गया है। क्यूंकि हम अगर आप थोड़ा वैदिक में जाएं। अमारग घर। इसको मारग बोलते हैं न। तो तो कहीं ना कहीं ये एज से भी इर्लेटिड है ठीक है जी तो खाना नंबर दो के बारे में बोलते हैं एक अरे उपर आई है तो खाना नंबर दो को बोला गया है कुंडली का धर्मस्थान उमर और बुड़ापा ठीक है जी हम अगर वैदी के साफ से जाएं तो हमारा जो चहर है ये खाना नंबर दो में आता है ठीक है जी लेकिन खाना नंबर दो इसको बोलते हैं लाल किताब में मात्थे को विजीवल है मेरा मात्था दिखाई दे रहा है ठीक है इस मात्थे को बोलते हैं ये खाना नंबर ग्यारा और खाना नंबर दो दोनों है ठीक है लेकिन आग पूरा जो माथा है उसमें कौन सी जगा खाना नमबर दो की है और कौन सी जगा जो है खाना नमबर प्यारएं की है ठीक है मैडम तो आईए अभी हम यहां से स्टार्ट करते हैं घर चल कर जो आवे दूजे ग्रह किस्मत बन जाता है ठीक है जी जो भी ग्रह दूसरे खाने में बैठा होता है वो हमारा किस्मत का ग्रह बन जाता है ठीक है जी खाली पड़ा घर दस जब टेवे सोया हुआ कहलाता है अगर खाना नमबर दो में कोई ग्रह है यह खाना नमबर दो है वो अगर खाना नमबर दस आपके टेवे में आपके जनम पत्री में खाना नमबर दस ज अब सुवे हुए का मतलब क्या हुआ एक्टिव नहीं होगा लेकिन यहां पर मैं आपको एक चीज बिता दूँ जो सोया हुआ ग्रह होता है वो जिस घर में बैठा होता है वहां का इफेक्ट तो देता ही है है ठीक है हम बोलते हैं कि यह ग्रैस होया हुआ है है मतलब लेकि वह ग्रैस जिस खाने में बैठा होता है उसका एफेक्ट तो वह देता ही है फिर आगे वो बोलते हैं बुनियाद समंदर ग्रैन होते पहाड उंचा घर दो का हो तो बोलते हैं कि अगर खाना नंबर 9 को हम समंदर मानें जिस टाइप से खाना नंबर 2 है हमारा किस्मत का घर होता है है ना जो किस्मत का घर होता है वह हमारा प्रोटेक्शन है हमारा लक है हमारी किस्मत है खाना नंबर 9 के अंदर खाना नंबर 9 हमारे पिटा को भी रिप्रेजेंट करता है कब तक जब तक हम खुद कमाने नहीं लगें चुद कमाने लग जाते हैं तो उम्हारी पिता को हम खाना नंबर दस से देखें ठीक है जी लेकिन खाना नंबर 2 हमारी प्रोटेक्शन भी है हमारे पिता भी समाज में इस जीवर में हमें protect करते हैं ठीक है हमारा भागय भी है भागय स्थान भी आगई लेकिन अगर हम खाना नमबर 9 को समुंदर मानें वह है नहीं है फॉर एक्जामपल जैसे समुंदर में से हवा आती है पानी लेती है बादल बन जाती है फिर उसमें बारिश स्टोर में होती है है ना थो हमारे भा नबर नो के जो बादल है वो बुर साथ कर रेक क्या ऐसका मतलब यह है कि खाना नंभर 9 हमारा काम नबर का है ना क्यूंकि हमारे ग्रहन करने भी है हमारे मुन का भी है कि जो खा लेते हैं इंटेंग जो पैसा हम जमां कर लेते 해요 जो पैसा हम बचा लेते हैं होता है ना तो खाना नंबर नो खाना नंबर दो की जो है वह बनियाद होगा बनियाद में बेस होगा ठीक है है इसके बारे में कुछ पूछ रहा है पूछ लो कि हम्रक्स कितना कर सकते हैं थीज़िये खाना नंबर दो का कारग्भी विरसपती है खाना नंबर नौ का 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 रगभी विरसपती है ओके तो आगे वो बोलते हैं चाल असर ग्रह दूजे बैठे जेर गुरू साया हो जेर का मतलब होता है यहां हर वर्ड का मतलब है जेर का मतलब होता है अधीन धीक है ना चाल असर ग्रह दूजे बैटे चाल मतलब अगर कोई भी ग्रह चल कर दूसरे गर में आ जाता है दूसरे भाव में आ जाता है जेर असर गुरू साया हो तो ओ गुरू के अधीन हो जाता है ठीक है मलव गुरू के अंडर आजाए अगर तो वर्षवल में आ जाए चाहे हो वैसे आपके दूसरे घर में तो जो है वर्षवल में खाली चेंज रहता है आप पैदा हुए आपके दूसरे घर में कोई प्लैनेट आए गया उस समय आपके सेकिंड हाउस में कोई प्लैनेट है तो वह भी गुरू के अधीन होगा अगर वर्षवल में है तो उसके लिए वह गुरू कैसर होगा ना हाँ अगर वह एक तो होगा यह देखिए इसको अलग अलग रखिए एक तो है मान लीजिए आपका जनम हुआ ठीक है पार वह गुरू की अधीन होगा ठीक है और उसके बाद आप मान लीजिए कि खाना नमबर दो खाली है आपका जनम हुआ और खाना नंबर दो खाल लिए है ठीक है जी? तो अगर वर्षफल में भी कोई ग्रे आ जाता है तो वो गुरु के अधिन हो जाता है और उसका जो फल है वो गुरु काना नंबर दो का दो का जो फल होता है उस पे गुरू का भी इंपेक्ट रहता है कि आपकी जनम कुनली में या आपके वर्ष्टल में गुरू की पुजीशन क्या है? ब्रस्पदी की पुजीशन क्या है? ठीक है जी? हम इसको आगे एक्स्प्लेइन भी करेंगे. ठीक है? ये दोनों चीजे अल मतलब जो बैनेफिक एफेक्ट हमें अपने भाग्या से मिलने हैं, उसके पूरे बैनेफिट एफेक्ट हमारे भाग्या के जो पूरा लाव है, संपूर्न लाव है, वो खाना नमबर दो से मिलता है कि हमारे खाना नमबर दो की कंडिशन कैसी है? ठीक है जी? हमारा भाग्या बहुत अच्छा है उच्छ का प्लैनेट है बैठा हुआ है लेकिन उस भाग्या का हम कितना अपयोग कर पाएंगे कितना उस भाग्या का हम बैनिफिट ले सकते हैं हमारा लक कितना अच्छा है उसका हम बैनिफिट कितना ले सकते हैं कितना वो हमें बैनिफिट दे कर चाहेग वो डिपेंड करेगा on the position of second house, second house कैसा है, चाहे वो खाली है, चाहे उसमें कोई प्लैनेट बैठा हुआ है, उसकी condition कैसी है, फिर बरस्पती की condition कैसी है, ठीक है जी? इसको हम ऐसे करें, ठीक है जी? आठ पड़ा घर जब तक खाली असर भला ही देती हूँ, अगर खाना नंबर दो में, खाना नंबर आठ खाली है, ठीक है जी? आठ पड़ा घर जब तक खाली असर भला ही देती हो, मतलब जब तक खाना नंबर आठ खाली रहेगा, तब तक जो है, खाना नंबर दो का एफेक्ट अच्छा आएगा, समझ गए? निशा जी समझ गए हो, आठ जी सर, आठ नॉलिज कीजिए प्लीज, ताकि मैं आगे बढ़ूं, फिर तो ये देखिए, कि जो खाना नंबर दो है, उसका एक तो हमने बताया, कि बरस्पती कैसा बैठा हुआ है, दूसरा हमने बात कि खाना नंबर नौ का जो पूरा संपू है, उसका जो लाव है, हमारे भागया को हम कितना यूटिलाइज करते हैं, वो जो डिपेंड करेगा, वो इस पे डिपेंड करेगा, कि हमारे खाना नंबर दो की कंडिशन कैसी है, ठीक है, एक हमने डिसकस किया, कि जो खाना नंबर आठ है, खाना नंबर आठ अगर खाली है है तो अच्छा है खाना नंबर दो की कंडिशन के लिए ठीक है जी यह सर्थ ठीक है उसके बाद वो बोलते हैं शुरू उमर में असर दूज्य का गर छेने पर पड़ता हो अब यहां पे दो मत हैं ठीक है जो एक बुक में भी लिखा हुआ है और एक यहां पे तो पोईट्रि इफेक्ट है वो उमर की स्टार्टिंग में उन्हें लिखा शुरू उमर में ठीक है वो छटे घर भी पड़ता है लेकिन जहां इस बुक में भी आगे एक्स्प्रेन किया गया है या आगे कि यह उमर को मैंशन नहीं किया गया है वहां पे यह बोला है कि जो खाना नंबर द लेकिन मैं यह मान के चलता हूं कि अगर मतलब हम देखें तो यहां पे जो हमें पंडी रूप चंजोशी ने बोला है हमें उसको ज्यादा ऑथेंटिक मानना चाहिए ठीक है जी और अगर इस चीज़ को ज्यादा ऑथेंटिक मानने की जगा मतलब हम अपने पास जो बर्फ चाट आता है जब हम उसको एक्जामिन करते हैं तो हम पहले जो इस चीज़ को तरजी देंगे कि पंडी जी क्या बोलते हैं ठीक है उसके बाद फिर हम देखेंगे कि मतल जब चाट को हम उसके हिसाफ से एक्जामिन करने की कोशिश करें ठीक है फिरू उमर में जाती असर हो नेक जो अपना वक्त बुड़ा पे बढ़ता हो अगर खाना नंबर दो अच्छा है ठीक है जी खाना नंबर दो किसी का अच्छा है खाना नंबर दो में कोई ग्रह इफेक्ट नहीं देगा बढ़ापे में अच्छा एellschaft देगा अगर खाणा नंबर दो अच्छा है किसी का खाणा नंबर दो की पुजूशन अच्छी है इसमें बैठ हुए क्रेस की पुजूशन लब मंदिर मींज धरम स्तान, धरम स्तान हमने बोला है खाना नंबर दो, खाना नंबर चार की जो बुनियाद है, वो खाना नंबर दो है, ठीक है? खाना नंबर नौ, जो है, वो खाना नंबर दो की बुनियाद है, खाना नंबर जो दो है, वो खाना नंबर चार की ऐस डूसरे को देखता है तो यह यह तीनों कर का असर जो है खाना नमबर दोख से संबंद होंके यह आपस में मिल जाता है है क्लियर हुआ छो इस बिठ्व कोई WHO WE'RE दाउट है तो आप अभी पूछ लो नहीं नहीं सो ठीक है ना खाली होते गुरु मंदिर टेवे असर रुहानी उंदा मतलब खाना नंबर आठ के साथ साथ अगर खाना नंबर दो भी खाली है तो पूरा मतलब अच्छा एफेक्ट है उसको अच्छा माना गिए ठीक है जी यस अब देखिए उन्होंने यहां पर यही बात बोली है उसी चीजों को पॉइंट्स को स्पेन किया है खाना नंबर दो हमेशा नो के ग्रहों या नो खाना नंबर नो के उपर मनलब जो है उसका बेस जो है खाना नंबर नो को गिना जाएगा ठीक है और जो खाना नमबर चार होंगे, उसकी जो बेस है, वो खाना नमबर दो होगा, ठीक है, और जो खाना नमबर आठ है, वो खाना नमबर दो को देखता है, जो खाना नमबर दो है, वो खाना नमबर छे को देखता है, इसी तरह खाना नमबर दो के, दो से, खाना नमबर छे और खाना नमबर आठ का आपसी संबंद बन जाता है थुरू खाना नंबर दो ठीक है जी इसी तरह खाना नंबर दो से खाना नंबर आठ का और खाना नंबर चे का आपसी संबंद बन गया दोनों का संबंद खाना नंबर चे का और खाना नंबर दो से बन गया दूसरी बात उन्हें बोली कि खाना नंबर आठ खाली हो तो खाना नंबर दो उंदा उंदा मींज अच्छा होगा लेकिन अगर खाना नंब नमबर दो भी खाली है तो पूरा यह ठीक है यह सो लेकिन यह पॉइंट जो नेक्स पॉइंट है वो आगे एक वीता और आएगी उसके अंदर आएगा बरसपति जो खाना नमबर दो में होता है और अगर ब्रसपति खाना नमबर दो में हैं और खाना नंबर आठ अगर खाल दी है ठीक है तो ब्रस्पदी का एफेक्ट जो है वो खराब हो जाएगा कि समझे इस बात को यह इसका इसका क्या मोलते हैं लाल किताब का प्रिंसिपल है अगर खाना नंबर दो में हो और खाना नंबर आठ खाली हो तो वह ब्रस्पद की मंदी हवा होगी मंदी हवा मींज उसका जो एफेक्ट है वो खराब हो जाएगा मतलब अच्छा एफेक्ट हमें ब्रस्पती का नहीं मिलेगा ठीक है यस फिर अभी एक और कवीता इसमें कवीता हैं बहुत हैं यह पूरी जो बुक है कवीता के मात्यम से लिखी गई है इसके वर्ट से नहीं समझा रहा हूं सारे वर्ट से जब एक बार इसको पढ़ने लग जाओना तो बहुत मतलब इसमें इन्वाल्मेंट हो जाती है इंसान ठ ठीक है तो यहां पर सिंबॉलिक चीज़ें बहुत बोली गई हैं